आज हम लोग ऐसा self introduction देना सीखेंगे कि जॉब इंटरव्यू में आपका सिलेक्शन तो पक्का हो गया। जी हाँ, इस self introduction यानी कि आत्म परिचय में जो बातें मैं आपको बताने वाली हूँ और जिस तरीके से बताने वाली हूँ, आपको बिना ज़्यादा अपना दिमाग लगाए बस इन बातों को जाना है रट, और आपका सिलेक्शन मैं बता रही हूँ ना पक्का हो जाएगा। चलिए शुरू करते हैं आज की class. Hi guys, welcome to Be Banker. मैं हूं प्रीति मैम और आप देखना शुरू कर चुके हैं self introduction वाली क्लास। चलिए क्लास को शुरू किया जाए। उसके पहले अगर चैनल पर नए हैं तो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर लिया जाए, साथ ही बेल आइकन जरूर दबा लीजिएगा ताकि जब भी हमारी कोई नई क्लास आए आपको जरूर पता लग जाए। सीधे सीधे टेलीग्राम पर आ जाइए, इस लिंक के जरिए आ सकते हैं, नंबर के जरिए आ सकते हैं। टेलीग्राम पर क्यों आना है भाई? सबसे पहले तो रोज की क्लासेस को फोन पर पा सकते हैं, हमारी books, e books, paid courses, free courses के बारे में जानकारी प्राप्त कर सकते हैं। और सबसे महत्वपूर्ण, आज की जो ये क्लास है इसकी नोट्स टेलीग्राम पर आ रही है, तो बिना किसी देरी के फटाफट क्लास करने के बाद टेलीग्राम पर पहुंच जाइए। चलिए शुरू करते हैं आज की क्लास। सबसे पहले मैं बता दूं, self introduction यानी कि जब आप अपना अपना परिचय देते हैं तो सबसे पहली चीज जो आपको करनी है वो है सामने वाले को ग्रीट करना, सामने वाले का अभिवादन करना, जो आप कर सकते हैं कहकर गुड मॉर्निंग सर या मैडम। यानी कि पैनल में आपके सामने जो बैठा हुआ हो, चाहे वो सर बैठे हुए हो या मैम बैठी हुई हो, आप कहेंगे गुड मॉर्निंग सर या मैडम। अगर दोनों बैठे हुए हो तो फिर क्या करेंगे भाई, दोनों बोलेंगे ना, good morning sir and madam. ठीक है, यहां तक बात साफ हो गई। अभिवादन करना है, ये कंपलसरी है, ये स्टेप को नहीं छोड़ सकते हैं। सिलेक्शन चाहिए ना जॉब में, तो ये स्टेप नहीं छोड़ सकते हैं। आगे बढ़ेंगे और उनको कहेंगे thank you. किस लिए कहेंगे thank you? समझिए एक बात, पूरे भारत में कितने ही लोग होंगे जो इस नौकरी के लिए जिन्होंने अप्लाई किया होगा, या उनमें से छट करके कितने लोग होंगे जो इंटरव्यू देने आए होंगे। तो भाई कुछ लोग ऐसे भी हैं ना जिनको ये मौका ही नहीं मिला कि वो पैनलिस्ट के सामने बैठ सकें, इंटरव्यूअर के सामने बैठ सकें। आपको ये मौका मिला है तो इसके लिए आपको धन्यवाद जताना जरूरी है। तो क्या कहेंगे धन्यवाद जताते वक्त? First of all, thank you for giving me this opportunity to introduce myself. First of all यानी कि सबसे पहले धन्यवाद, thank you मुझे ये अवसर देने के लिए, for giving me this opportunity कि मैं अपने आप को इंट्रोड्यूस करूं, टू introduce my self. ये भी कंपलसरी पॉइंट है। आगे बढ़ते हैं, फिर आप बताएंगे अपना नाम, I am Rahul Verma या I am Ragini Verma. ठीक है, अब आपको राहुल वर्मा, रागिनी वर्मा नहीं बोलना है। अगर तो आप राहुल वर्मा हैं तो कह सकते हैं, रागिनी वर्मा है तो कह सकते हैं, लेकिन अगर आप पूजा त्यागी हैं या रोहित त्यागी हैं तो आप ये नहीं कहेंगे। यानी कि मतलब मेरा ये है कि यहाँ पर आपको अपना नाम बोलना है। इसीलिए देखिए कलर थोड़ा सा है चेंज, क्योंकि यहाँ पर आपको अपना नाम डालना है, राइट। I am, जो भी आपका नाम हो उसको कहेंगे और फिर आगे बढ़ेंगे, अपने जगह के बारे में बताएंगे। अपना नाम बता दिया, अब बताएंगे कि आप कहाँ से हैं। I am from Almora, Uttarakhand. ठीक है, आपने क्या बताया? देखिए आप सिर्फ और सिर्फ बोलेंगे स्टेट का नाम ना, तो ये बहुत ही ज्यादा मतलब वेग आंसर होता है, है ना। आपको क्या देना है, थोड़ा सा स्पेसिफिक होकर के आंसर दीजिए, जैसे कि अल्मोड़ा से है भाई, और अल्मोड़ा कहाँ है? उत्तराखंड में। जरूरी नहीं ना सबको पता हो। I am from Almora, Uttarakhand. आप कह सकते हैं I am from Surat, Gujarat. I am from Mumbai, Maharashtra. इस तरीके से आप इसको बोलेंगे। आप जहां से हैं पर्टिकुलरली उस जगह का नाम, साथ ही वो जिस भी स्टेट में पड़ता हो उसका नाम लेकर के आप आगे बढ़ेंगे इसको बोलते हुए। I am 23 years old. इसके बाद आप अपने बारे में बता देंगे कि भाई हमारी उम्र क्या है। I am 23 years old, 25 years old, 28 years old, जो भी आपकी एज है आप उसको एज it is वहां पर बता देंगे। इसके साथ अब आप बोलेंगे अबाउट, ये तो आपने क्या बताया, ये आपने अपना नाम बताया, अपनी जगह बताई, अपनी उम्र बता दी, करेक्ट। अब क्या बताएंगे, अब उनको बताएंगे आपकी क्वालिफिकेशन, यानी कि आपके पास आपने क्या पढ़ाई की है, कहाँ से पढ़ाई की है, क्या डिग्रीज हैं आपके पास, उनके बारे में आप बात करेंगे। तो इस बात की शुरुआत कैसे करेंगे, कहेंगे अबाउट my qualification, यानी कि मेरी एजुकेशनल क्वालिफिकेशन के बारे में। I completed my bachelor's degree in, bachelor's degree कौन सी होती है, जिसको आम भाषा में ग्रेजुएशन कहते हैं, ठीक है। लेकिन आपको इंटरव्यू में क्या कहना है, बैचलर्स डिग्री कहनी है, थोड़ा अलग हटके बात करनी है ना भाई इंटरव्यूअर से, तो बैचलर्स डिग्री शब्द का प्रयोग करेंगे। I completed my bachelor's degree in commerce हो सकता है, साइंस हो सकता है, आर्ट्स हो सकता है, इंजीनियरिंग हो सकता है, एमबीबीएस हो सकता है, कुछ भी हो सकता है। जो भी आपने बैचलर्स की हो, जिस भी सब्जेक्ट को लेकर के आपने स्नातक यानी कि ग्रेजुएशन यानी कि बैचलर्स डिग्री की हो, आप उसको मेंशन करेंगे। साथ ही आप मेंशन करेंगे अपनी यूनिवर्सिटी जहां से आपने इसको कंप्लीट किया है। जैसे I completed my bachelor's degree in commerce from Tilak Narayan University. अब जहां जहां पे रेड है वहां पे आपकी डिटेल्स आएंगी, इसको साफ समझ लीजिए। यहाँ पे तिलक नारायण है पर वहां पे कुछ आपके यूनिवर्सिटी कुछ और हो सकती है, आप उसको वहां पर मेंशन करेंगे। यहां तक बात साफ हो गई।
इसके अलावा अब भाई क्वालिफिकेशन की जब बात करते हैं तो स्कूल की क्वालिफिकेशन भी तो होती है। कहेंगे अबाउट my schooling, यहां पर स्कूल क्वालिफिकेशन नहीं जैसा शब्दों को नहीं इस्तेमाल करेंगे, ठीक है। मैंने देखा है स्टूडेंट्स को यूज करते हुए, so no, that's a big no, आप नहीं इस्तेमाल करेंगे। आप कहेंगे about my schooling I completed my 10th and 12th from CBSE board. अब आपका बोर्ड कुछ भी हो सकता है, आपका बोर्ड उत्तराखंड बोर्ड हो सकता है, आपका बोर्ड बिहार बोर्ड हो सकता है, झारखंड बोर्ड हो सकता है, राजस्थान बोर्ड हो सकता है, ICSE हो सकता है एंड what not. तो जो भी आपका बोर्ड होगा आप वहां पर मेंशन करेंगे। क्या कहेंगे? About my schooling I completed my 10th and 12th from, जो भी आपका बोर्ड है उसका नाम। यहां पर हमने उदाहरण लिया है CBSE board का। About my schooling, I completed my 10th and 12th from CBSE board. आगे बढ़ते हैं। अब एक काफी अहम सा हिस्सा जो कि आप चाहें, अगर आपके पास ये चीज है तो आप डालें, नहीं है तो न डालें, और वो है जॉब एक्सपीरियंस। यानी कि अगर आपने इसके पहले कहीं पर काम कर रखा है तो वो आपके एक्सपीरियंस यानी कि आपके अनुभव के तौर पर काउंट किया जाता है। तो अगर आपके पास तो काम करने का अनुभव है, वर्क एक्सपीरियंस है, तो आप उसको कैसे मेंशन करेंगे? देखिए, I had been associated for 2 years। यहां पर मैंने उदाहरण 2 साल का लिया है। I had been associated, समझिए एसोसिएटेड का मतलब होता है जुड़े रहना, है ना। तो मैं जो है जुड़ा था पिछले 2 साल से with my last company as a team head. क्या बताया कि हमारे पास वर्क एक्स है, इसको बताया एसोसिएटेड का यूज करके कितने साल से है, तो उसको बताया 2 साल, 3 साल, 5 साल, 7 साल, ये बताया। विथ my last company, यानी कि आपको वर्क एक्स जो है अपने जस्ट जहां पर आपने जॉब छोड़ी है या तो आप कंटिन्यू है और यहां पर भी आप इंटरव्यू देने आए हैं, उसके बारे में बताएंगे। लास्ट कंपनी वही कहलाएगी। एज अ, फिर आप अपना रोल बताएंगे कि उस कंपनी में आपका क्या रोल है, टीम लीडर हैं, HR हैं, मार्केटिंग हेड हैं, मैनेजर हैं, असिस्टेंट मैनेजर हैं, आप डेस्क पे काम करते हैं, डेस्क जॉब है आपकी, जो भी आपकी पोस्ट होगी आप उसको वहां पर मेंशन करेंगे। करेक्ट? तीन चीजें, एसोसिएट वर्क एक्स अगर है, वर्क एक्सपीरियंस अगर है तो कहेंगे associated, I had been associated for say 2 years, 3 years, 5 years, 7 years, जो भी जितने भी ड्यूरेशन के लिए आप एसोसिएटेड रहे हैं उसके साथ with my last company as a, फिर अपना रोल बताएंगे कि हाँ भाई HR थे, हाँ भाई टीम लीडर थे, हाँ भाई प्रोजेक्ट मैनेजर थे, जो भी आप थे आप उसको वहां पर मेंशन करेंगे। और ये टोटली ऑप्शनल है आपके जिनके पास, आप में से जिनके पास वर्क एक्सपीरियंस है आप इसका इस्तेमाल करें, और जो फ्रेशर है जिनके पास वर्क एक्सपीरियंस नहीं है आप इस पूरे के पूरे हिस्से को छोड़ दें। करेक्ट है नहीं वर्क एक्सपीरियंस तो क्या बताएंगे, है ना। तो इस पूरे हिस्से को छोड़ दें और फिर आगे बढ़ें।
Along with my degree, है ना, अलॉन्ग विथ my degree, यानी कि जो मेरी डिग्री जो मैंने बताया अभी कि बैचलर ऑफ ये वो जो हमने कर रखा है, उसके साथ I have completed a basic course in, मतलब डिग्री तो है मेरे पास लेकिन उसके साथ मैंने जो है बेसिक कोर्स कर रखा है, जो कि आज के डेट में बहुत ज़रूरी है जब आप जॉब मांगने जाते हैं, क्योंकि स्किल खोजते हैं वो लोग, है ना, कि आप में अपनी डिग्री के अलावा क्या क्या टैलेंट है भाई, है ना। तो वहां पर आपको इन कोर्सेज को मेंशन करना है, जैसे कि DCA, ADCA, Tally, C, C++, Photoshop, Java, .NET, ASP.NET, ये सारी चीजें अगर आपने कर रखी है तो। इसके अलावा अगर आपने कोई और कोर्स कर रखा है जो आपको लगता है कि आपकी डिग्री आपके लास्ट कंपनी में काम करने से रिलेटेड या आपकी करंट कंपनी जहां पर आप इंटरव्यू दे रहे हैं उनसे रिलेटेड हो और आपने कोई ऐसा कोर्स कर रखा हो तो आप उसको भी मेंशन कर सकते हैं। ये मैंने उदाहरण के तौर पर लिया है, इसीलिए रेड कलर से ये लिख रखा है। यहाँ पर आपकी पर्सनल खुद की डिटेल्स आएंगी, जो कोर्स आपने किया होगा उसके बारे में बात करेंगे। Okay, Along with my degree, I have completed a basic course in DCA, ADCA, Tally, C, C++, Photoshop, Java, ये सारी चीजों को बता देंगे। And I have a good knowledge in, यहाँ पर आपको बताना है कि भाई ये तो कर रखा है, इसके अलावा मेरे पास और भी चीजें हैं बताने को। I have good knowledge in social media marketing, Python programming और क्लाउड कंप्यूटिंग, डेटा एनालिटिक्स, जो भी आपने कर रखा हो या आपको नॉलेज हो उस चीज की, नॉलेज ऐसी वाली कि ऐसा नहीं कि कहीं से सुन सुना के आ गए, प्रॉपर नॉलेज हो आपकी, तो आप वहां पर मेंशन करेंगे। मान के चलिए किसी को डेटा साइंस में बहुत अच्छा कुछ आता है तो बताएंगे भाई I have a good knowledge in data science, I have a good knowledge in Python programming, cloud computing, social media marketing, जो भी आपकी नॉलेज है आप उसको वहां पर फ्लॉन्ट करेंगे, आप उसको वहां पर बताएंगे, ठीक है। इसके अलावा अब यहां पर हमने क्या बात कर लिया अब तक, हमने बात कर लिया अपने प्रोफेशनल, मतलब जो भी हमने डिग्री कर रखी है, कोर्स कर रखी है, उसके बारे में बता दिया। कमिंग टू फैमिली, अब परिवार के बारे में बताएंगे। आप एक एक हिस्सा उसको एक एक पत्ते खोलते जा रहे हैं इंटरव्यूअर के सामने, समझ रहे हैं। तो हमने कवर कर लिया कहाँ से है, नाम क्या है, क्वालिफिकेशन क्या है, वर्क एक्स क्या है। अब बात करते हैं थोड़े से बैकग्राउंड की। कमिंग टू my family, इसको ऐसे शुरुआत करेंगे। Coming to my family, apart from my parents, apart from का मतलब क्या होता है, इसके अलावा। अपार्ट फ्रॉम my parents यानी कि मेरे माता पिता, पेरेंट्स के अलावा I have a younger या एल्डर, यंगर मतलब छोटा, एल्डर मतलब बड़ा, ब्रदर या सिस्टर, भाई हो भाई कह दीजिए, बहन हो बहन कह दीजिए। अ का मतलब है एक की बात कर रहे हैं, हो सकता है आपके दो भाई बहन हो तो कहेंगे टू, अगर तीन हो तो कहेंगे थ्री, जैसे I have three younger sister या टू एल्डर ब्रदर, इस तरीके से आप बात करेंगे, ठीक है।
And my father is a marketing head in a private firm. पिताजी क्या करते हैं उसके बारे में बताएंगे कि भाई अगर मान के चलिए रिटायर्ड है तो कह लेंगे रिटायर्ड है, और उन जिस कंपनी में काम करते थे उसके बारे में बता देंगे। अगर मार्केटिंग हेड है किसी प्राइवेट फर्म में वो बता देंगे, डॉक्टर है डॉक्टर बता देंगे, फार्मर है फार्मर बता देंगे। आप जो भी आपके पिता काम करते होंगे आप उसको यहाँ पर मेंशन करेंगे। And my mother is a housewife हो सकती हैं, होम मेकर हो सकती हैं, बिजनेस वुमेन हो सकती हैं, या वो भी जॉब में हो सकती हैं, है ना। आप नॉर्मली कह सकते हैं कि हाँ सर्विस में है, राइट। तो कैसे बताएंगे, coming to my family, apart from my parents I have a younger या एल्डर ब्रदर या sister, and my father is a marketing head in a private firm and my mother is a housewife, homemaker, business woman, जो भी होगा आप उसको वहां पर मेंशन करेंगे, राइट। चलिए आगे बढ़ते हैं और अब बात कर लेते हैं आपके बारे में। फिर से आप अब अपनी क्वालिटी बताएंगे। I am an optimistic person. अब समझिए, जहां पर भी, सबसे पहले तो बता दूं, जहां पर भी मैंने रेड नहीं किया है, यानी कि थ्रू आउट आपको सारी लाइंस ब्लैक दिख रही हैं, उसको आपको एज it is अपने दिमाग में फीड कर लेना है, एज it is अपने दिमाग में धसा लेना है और एज it is interviewer को बोलना है। आ रही है बात समझ? तो गलती की गुंजाइश खत्म। बताया था ना सिलेक्शन पक्का, क्यों बोला था, इसी वजह से बोला था कि इन लाइंस को एज it is आपको बोलना है, राइट। चलिए क्या बोलेंगे समझते हैं, समझ लीजिए लाइंस को, है ना, ऐसा ना लगे कि भाई हाँ याद करके आए हैं, समझ के बताएंगे, पूरे कन्विक्शन और पूरे कॉन्फिडेंस के साथ बताएंगे, right. I am an optimistic person. Optimistic का अर्थ होता है आशावादी, मतलब जो कि बहुत ज्यादा, मतलब चीजों को हमेशा बहुत ज्यादा अच्छे से देखता हो, मतलब आशावादी हो, चीजों के प्रति हमेशा पॉजिटिव रहता हो। I am an optimistic person and a quick learner. बहुत जल्दी चीजों को सीख जाते हैं। सर आप एक दिन दे दीजिए, सिखा दीजिए, तुरंत सीख जाऊंगा, आप ये कहने वाले हैं, आप ये कह रहे हैं इस लाइन के जरिए, समझ रहे हैं। I am an optimistic person and a quick learner. My strengths, अब आप अपनी जो स्ट्रेंथ है उसके बारे में बात करेंगे। My strengths are my family, being hard working and a team worker. आपने देखिए एक लाइन में अपनी तीन क्वालिटी बता दी और तीनों दमदार वाली क्वालिटी है। सबसे पहली, मेरी जो ताकत है, मेरा जो स्ट्रेंथ है वो मेरा परिवार है, ठीक है। दूसरा क्या है, हार्ड वर्किंग, बहुत हार्ड वर्किंग इंसान हूं मैं, आप ये बताना चाह रहे हैं। और टीम वर्कर हूं, यानी कि आपके कंपनी में जब मैं आऊंगा तो टीम में काम करूंगा, सबको लेके चलूंगा साथ में, ये आप कहना चाह रहे हैं।
ठीक है, क्या कहेंगे? My strengths are my family, being hard working and a team worker. बता दिया। I am easily adaptable to any kind of environment. अब ये वाली एक लाइन जो है, इस सुपर वाली लाइन आपने मार दी यहाँ पर, I am easily adaptable to any kind of environment. Adaptable का मतलब वो होता है जो बहुत आसानी से किसी भी वातावरण में ढल जाता है। ये क्या क्यों बताना चाह रहे हैं कि भाई आपके ऑफिस का जो भी वातावरण हो, मैं इतना अच्छा हूं या इतनी अच्छी हूं कि किसी भी वातावरण में बहुत आसानी से ढल जाता हूं या ढल जाती हूं। I am easily adaptable to any kind of environment. Clear? साफ हो गई बात यहां तक। आगे बढ़ते हैं। अब जब स्ट्रेंथ की बात करी तो थोड़ी वीकनेस की बात भी कर लेते हैं। अगर ये बात नहीं करेंगे मान के चलिए तो सामने वाला हो सकता है आपसे पूछ दे, स्ट्रेंथ तो बता दिया, वीकनेस के बारे में कौन बात करेगा, हो सकता है ना। चलिए, my weakness is I easily trust people. मतलब मैं बहुत आसानी से लोगों के ऊपर भरोसा कर लेता हूं या कर लेती हूं। Which makes me fall sometime in a state of confusion, जो कि कई बार मुझे थोड़े से कंफ्यूजन में डाल देता है। मतलब भरोसा कर लेते हैं पर वो उसके वजह से ना थोड़े से कंफ्यूजन में चले जाते हैं कि भरोसा करें भी या ना करें। उसके साथ एक और लाइन हमने ऐड की, I am working on it. मतलब ये जो वीकनेस है हमारी, इसको आप सिर्फ वीकनेस मत समझिएगा। क्यों? क्योंकि मैं इसके ऊपर काम कर रहा हूं या काम कर रही हूं और ये ठीक हो जाएगा। I am working on it. आगे बात समझ। चलिए अब बात करते हैं आपके शॉर्ट टर्म गोल की और बात करेंगे लॉन्ग टर्म गोल की। My short term goal is to get a job in a reputed company या ऑर्गेनाइजेशन लाइक योर्स। मतलब मेरा जो शॉर्ट टर्म गोल है वो ये है कि मुझे एक नौकरी मिल जाए, एक रेप्यूटेड यानी कि एक जिसकी प्रतिष्ठा हो, वैसे प्रतिष्ठित एक मतलब जगह पर कंपनी हो या ऑर्गेनाइजेशन हो। देखिए हो सकता है आप जहाँ पे इंटरव्यू देने गए हैं वो हो सकता है रजिस्टर्ड कंपनी ना हो, छोटा सा फर्म हो, ऑर्गेनाइजेशन हो, भाई लोग वहां भी चाहिए ना काम करने के लिए। तो आप कंपनी या ऑर्गेनाइजेशन या फर्म किसी का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। आप बोल सकते हैं कि मेरा my short term goal is to get a job in a reputed company slash firm slash organisation like yours, यानी कि आपके जैसा। तो आपने इनडायरेक्टली उनको रेप्यूटेड कहा। आ गई बात समझ। इसके अलावा my long term goal, अब थोड़े से दूरदृष्टि के बारे में भी बात करते हैं। My long term goal is to achieve a good position in your company या ऑर्गेनाइजेशन, जो भी हो जहां पे भी आप इंटरव्यू देने गए हैं। मतलब मेरा जो लॉन्ग टर्म गोल है वो मतलब एक अच्छे पोजीशन को अचीव करना है where I can build my career as well as organisation too.
जहां पर मतलब अच्छी पोजीशन को होल्ड करूंगा या करूंगी तो मेरा करियर को भी मैं बहुत बढ़िया बना सकूं और साथ ही ऑर्गेनाइजेशन को भी ग्रोथ दिला सकूं या दिला सकती हूं। ठीक है, आप इस तरीके की लाइन बोल रहे हैं। My long term goal is to achieve a good position in your company. मतलब आप यहाँ पर अपने कॉन्फिडेंस का थोड़ा सा प्रचार कर रहे हैं कि भाई good position in your company है ना, या फर्म या organisation where I can build my career as well as organisation too, जहां पर मैं अपना करियर भी बना सकूं, उसको अलग ऊंचाइयों पर ले जा सकूं, साथ ही ऑर्गेनाइजेशन को भी मैं एक अलग लेवल की ऊंचाई पर लेके जा सकूं। ये हमने यहाँ पर बता दिया, लॉन्ग टर्म गोल बता दिया, शॉर्ट टर्म गोल बता दिया। अब बात करेंगे आपके हॉबीज की, क्योंकि हर इंसान की होती हैं। My hobbies are reading books and listening music. किताबें पढ़ना पसंद है, गाने सुनना पसंद है। I like to learn about new technology doing skill enhancing courses, है ना। मतलब मुझे ऑनलाइन कोर्सेज, ऑनलाइन हो गया, ऑफलाइन हो गया, जो मेरे स्किल को एनहांस करे, एनहांस मतलब बढ़ाना, है ना, उसको पॉलिश करना, जो मेरे स्किल, जो मेरे में क्वालिटीज हैं, जो मेरी स्किल्स हैं, उनको और निखारने के लिए ऑनलाइन मतलब ऑनलाइन कोर्सेज जो है मैं करता हूँ या करती हूँ, है ना, मैं लर्न करता हूँ, मतलब हमेशा सीखते रहते हैं तो हमारा नॉलेज क्या होता है, बढ़ता रहता है, ये बताना चाह रहे हैं। इसके अलावा in free time I like spending time with my family, मतलब जब कुछ काम नहीं होता या रिलैक्स करने की इच्छा होती है तो परिवार के साथ क्या करते हैं, समय बिताते हैं परिवार के साथ, ये करते हैं। तो क्या बोला हमने, अपनी हॉबीज बता दी कि भाई बुक किताबें पढ़ना पसंद है, गाने सुनना पसंद है, और साथ में ये भी बताया कि अपने नॉलेज को एनहांस करना पसंद है, ऑनलाइन कोर्सेज करना पसंद है जो मेरे नॉलेज को एनहांस करें। इसके अलावा परिवार के साथ वक्त बिताना भी फ्री टाइम में मुझे पसंद है। बता दिया आपने। तो चलिए इसके बाद और क्या बताएंगे, हो तो गया। That's all about me sir, ये लाइन बहुत इंपॉर्टेंट है, इसको कह करके आपको इंटरव्यू को वाइंड अप करना है। यानी कि नहीं तो फिर बोलते चले जाएंगे या तो बीच में रुक जाएंगे तो फिर सामने वाले को पता कैसे चलेगा कि खत्म हो गया भाई मेरे बारे में सब। तो इसके लिए आपको ये लाइन, ये कंक्लूडिंग लाइन आपको डालनी है कि that's all about me sir. ये लाइन आपने कह दी, मतलब आपने उनको ये इशारा कर दिया कि मैंने जो बताना था मेरे बारे में मैंने आपको बता दिया। इसके बाद thank you so much for giving me this opportunity to introduce myself, ये लाइन भी बोलना ज़रूरी है फिर से कि मतलब उन्होंने इतनी देर बैठ करके आपकी बातें सुनी, आप सोच करके देखिए, तो इसके लिए thank you तो बनता है ना कि thank you for giving me this opportunity to introduce myself, कि आपका बहुत बहुत धन्यवाद मुझे ये अवसर देने के लिए कि मैं अपने आप को इंट्रोड्यूस कर सकूं आप सबके सामने। ये वाली लाइन बोल करके आपको इसको फिनिश करना है।
राइट। तो चलिए, ये वाली सारी लाइंस आपको जहां पर मैंने रेड बताया वहां पर आपकी डिटेल्स आ जाएंगी, जहां पर रेड नहीं है, ब्लैक है पूरी तरीके से, वो एज it is आपके दिमाग में फीड हो जानी चाहिए अगर आपको जॉब में अपनी सिलेक्शन पक्की वाली चाहिए। तो चलिए भाई, ये थी आज की क्लास कह लीजिए या आपके लिए लाइफ चेंजिंग एक सेशन कह लीजिए, जो कि आपके जॉब सिलेक्शन को पक्का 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 करने वाला है। और इसके साथ ही अगेन से याद दिला दूं, टेलीग्राम पर इस क्लास की नोट्स आ जाएंगी, तो जल्दी से फटाफट से टेलीग्राम पर पहुंच जाइए। इसके अलावा अगर आपको कोई भी फ्री स्पोकन इंग्लिश की कोर्स करनी है, जैसे कि बेसिक स्पोकन इंग्लिश का कोर्स, बेहतरीन कोर्स है, 15 दिनों का है, घर बैठे फ्री में अंग्रेजी सीखिए, पहले अंग्रेजी सीख लीजिए, साथ इंट्रोडक्शन सीख लीजिए और फिर जाइए बिल्कुल नौकरी पक्की करके लेके आइए, है ना। तो इसके लिए टेलीग्राम पर आ जाइए, मिनी स्पोकन इंग्लिश कोर्स, इसके लिए भी टेलीग्राम पर आना होगा। टेलीग्राम पर कैसे आएंगे, सर्च करेंगे, लिख करके बी बैंकर ऐप को खोलेंगे, सर्च करेंगे बी बैंकर, मिलेंगे। सबसे पहले बी बैंकर एजुकेशन सोल्यूशन नाम मिलेगा आपको और वहां पर आपको होना है ज्वाइन। 15,000 से ज्यादा सब्सक्राइबर्स मिल जाएंगे। मेरे नाम के चैनल खुले हुए हैं तो वहां पे नहीं जाना है। इसके लिए आप कैसे बच सकते हैं, इस लिंक के जरिए आइए भाई, सीधे सीधे ऑफिशियल पेज पर लैंड करेंगे, ज्वाइन बटन क्लिक करके ज्वाइन कर सकते हैं। इस नंबर के जरिए आएंगे, सीधे सीधे ज्वाइन बटन क्लिक करके ज्वाइन कर सकते हैं। इन तीनों किताबों की डिटेल्स प्राप्त करने के लिए, साथ ही अगर आप चाहते हैं हमारा कोई भी पेड कोर्स करने के लिए, जैसे कि है प्रीमियम स्पोकन इंग्लिश का कोर्स, बेसिक इंग्लिश ग्रामर का कोर्स, बेसिक इंग्लिश रीडिंग का कोर्स, इन तीनों में से कोई भी कोर्स आपको करना हो जो कि एक्सक्लूसिवली पेड कोर्सेज हैं, तो आप टेलीग्राम पर आ सकते हैं, सारी डिटेल्स पता कर सकते हैं। फ्री कोर्स करनी है तो भी टेलीग्राम पर आ सकते हैं, लिख के भेज सकते हैं मुझे फ्री कोर्स चाहिए, तो वो भी आपको मिल जाएगी। जब भी टेलीग्राम पर मैसेज करें, ध्यान रखें कि 12 से 48 घंटों का वक्त लग जाता है रिप्लाई मिलने में, तो कृपया प्रतीक्षा करें और अगर मैसेज कर दिया है निश्चिंत हो जाएं, आपको रिप्लाई जरूर जरूर मिलेगा। क्लियर हो गई बात? So yes guys, that's it for today. Thank you so much for watching. Be with Be Banker, empowering lives through knowledge. Thank you so much for watching. Stay tuned to Be Banker.